इलेक्ट्रोनिक बोर्टिंग मशीन 5 मीटर केबल द्वारा जुड़ी दो यूनिट एक कंट्रोल यूनिट एवं एक बैलेटिंग यूनिट से बनी होती है कंट्रोल यूनिट पीठा सीन अधिकारी या मतदान अधिकारी के पास होती है तथा बैलेटिंग यूनिट वोटिंग अपाइंट पेट के अंदर रखी होती है एविये मशीन का पहली बार इस्तमाल मई 1982 में केरल के पूरूर विदान सवाव निर्वाचन शेतर के 50 मद्दान केंडरों पर हुआ था 1983 के बाद इन मशीनों का इस्तमाल इसलिए नहीं किया गया कि चुनाओ में बोटिंग मशीनों के इस्तमाल को वैधानी रूप दिये जाने के लिए उच्चितम नियालय का आदेश चारी हुआ था डिसंबर 1923 में संसद ने इस कानून में संसोधन किया जन प्रतिनित्व अधिनियम 1951 में नई धारा 16A जोड़ी गई जो आयोग को बोटिंग मशीन के इस्तमाल का अधिकार देती है संशोधी प्रावधान 15 मार्च 1990 में रभावी हुआ वर्च 1990 में वे निर्बित इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन का प्रयोगात्मक आधार पर पहली बार नवंबर 1998 में आयोजीद 16 विदानसबाओ के साधारन निर्वाचनों में इस्तमाल किया गया इन 16 विदानसबाओ निर्वाचन शेत्रों में मध्यप्रदेश में 5 राजिस्थान में 5 राष्टी राजदानी शेत्र दिल्ली में 6 विदानसबाओ निर्वाचित शेत्र थे भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड बेंगलूर एवम इलेक्ट्रोनिक कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया लिमिटेड हैदरबाद द्वारा विनियर में 6 वोल्ड की एक लाइन साधारन वैटरी पर चलती है पतर इविदानस शेत्रों में भी इस्तमाल किया जा सकता है जहां पर बिजली कनेक्शन नहीं है इविए में अधिक्तम 3840 मत दर्ज किये जा सकते हैं जैसा की सामान्य तोर पर होता है एक मतदान्त के अंदर में निर्वाज़कों की कुल संख्या 1500 से अधिक नहीं होगी फिर भी इविएम की शमता पर्याप्त से अधिक है इविएम अधिक् करती है एक बैलेटिंग यूरिट में 16 अभ्यारतियों के लिए प्रावधान है येदी अभ्यारतों की कुल संख्या 16 से अधिक हो जाती है तो पहली बैलेटिंग यूरिट के साथ एक दूसरी बैलेटिंग जोड़ी जा सकती है इसी प्रकार येदी अभ्यारतियों की संख् अब्यार्तियों केरे काम करने हैं तो जोड़ी जा सकती है। यदि किसी निर्वाचन शेत्र में निर्वाचन लड़ने वाले अब्यार्तियों की संक्या 64 से अधिक हो जाये तो ऐसे में निर्वाचन शेत्र में EVM का इस्तमाल नहीं किया जा सकता है। एसे निर्वाचन शेत्र में मत पेटी एवर मत पत्र के माद्यम से किये जाने वाले मतदान की पारमपरिक फ्रणाली को अपनाया जाएगा। EVN का इस्तमाल का सबसे महत्पूर्ण फाइदा यहा है कि लाखो करूलों की संख्या में मत पत्रों की छपाई से बचा जा सकता है। क्योंकि प्रतेग अलग अलग निर्वाचक के लिए एक मत पत्र के बजाए प्रतेग मत नान के इंदर पर वैलेटिंग यूनिट पर केवल एक मत पत्र लगाया जाना अपक्षित है। इसके परिणाम से रूप कागच, मुद्रण, परिवहन, भंडारण एवं वित्रण की लागत के रूप में भारी बचत होती है। दूसरे, मत गड़ना बहुत तेजिस से होती है। पारमपरिक प्रणाली के अंतरगत और 37-40 गंटों की तिन्ला में 2-3 गंटों की भीतर प्रणाम भुशित किया जा सकता है। तीसरे, इविये मत दान प्रणाली के अंतरगत कोई अमान्य मत नहीं होता है। इसकी महतत तब वहता तरीके से समझे जाएगी जब यह याद किया जाए कि प्रत्तिक साधार निर्वाचन में कई निर्वाचन शेत्रों में और मान्य मतों की संख्या, विजय, अभ्यहरति इवं दितिय स्थान प्राप्त अभ्यहरतिय के बीच जीत के अंतरगत होती है। स्वतंत्र तता निश्पक्ष चुनाओ किसी भी देश की लोक्तांत्रिक मुल्यों के लिए महत्पूर्ण होते हैं। इसमें निश्पक्ष सटिक एवं पारदशी निर्वाचन प्रक्रिया में ऐसे प्रिणाव शामिल हैं जिनकी पूष्टी स्वतंत्र रूप से की जा सकती है। परंपरागत मद्दान प्रणाली इन लक्ष में से अनेग पुरा करती है। लेकिन फ़र्जी मद्दान एवं मद्दान के इंदर पर कब्जा जैसा दोश्मन वैवार निर्वाची लोगतंत्र भावना के लिए गंबीत खत्रे हैं। इस तरह भारत का निर्वाचन आयोग स्वतंत्र एवं निश्पक्ष्य चुनाव सुनिश्चित करने के लिए निर्वाचन प्रक्रिया में सुधार का प्रयास करता रहा है। सारवजनिक शेत्र के दो प्रतिस्टानों भारत इलेक्ट्रोनिक स्लिम्टेड बैंगलोर और इलेक्ट्रोनिस कोर्पोटेशन ऑफ इंडिया लिम्टेड हैदराबाद के सयोग से भारत मिर्वाचन आयोग ने एव्यम यानिकी इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन की खोश त कुरानी मदपत्रप्रणाली की तुल्ला में वोट डालने के समय में कमी आती है तथा कम समय में प्रेणाम खोशित करती हैं ईव्यम के इस्तमाल से जाली मंदान तुता पूत कबजा करने की घट्रों में काफी हद तक कमी लाई जा सकती है इसे निरक्षर लोग EVM को मत पत्र प्रणाली में अधिक असमान पाते हैं। मत पेटिकाओं की तुल्ला में EVM को पहुंचाने तथा वापस लाने में आसानी होती है। नवंबर 1990 के बाद से आम चुनाओं उप चुनाओं में प्रतेक संसंदिये एवं विधानसभा निर्वाचन शेतर में EVM का इस्तमाल किया जा रहा है। भारत 2004 के आम चुनाओं में देश के सभी मतनान केंद्रों पर 10.75 लाग EVM के इस्तमाल के साथ ए लोकतंदर में परिवर्टित हो गया है। तब से सभी चुनाओं में EVM का इस्तमाल किया जा रहा है। इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन 5 मिल्चर केबल द्वारा जोरी दो यूनिट एक कंट्रोल यूनिट एवं एक बैलेटिंग यूनिट से बनी होती है। कंट्रोल यूनिट पीठासीन अधिकारी या मतदान अधिकारी के पास होती है। तथा बैलेटिंग यूनिट वोटिंग अपाइंट्पेट के अंदर रखी होती है। EVM मशीन का पहली बार इस्तमाल मई 1982 में केरल के पूरूर विदान सवाव निवाचन शेतर के 50 मद्दान केंडरों पर हुआ था। दिसंबर 1980 में संसर्द ने इस कानून में संसोधन किया। सथा जन प्रतिनी दित्व अधिनियम 1951 में नई धारा 16A जोडी गई जो आयोग को बोटिंग मशीन के इस्तमाल का अधिकार देती है। संशोधी प्रावधान 15 मार्च 1990 में प्रभावी हुआ। वर्च 1990 में विनिर्वित इलेक्ट्रोनिक बोटिंग मशीन का प्रयोगात्मक आधार पर पहली बार नवंबर 1990 में आयोजीत 16 विदानसबाओं के साधारन निर्वाचनों में इस्तमाल किया गया। इन 16 विदानसबाओं निर्वाचन शेत्रों में मध्यप्रदेश में 5, राजस्थान में 5, राष्ट्री राजधानी शेत्र, दिल्ली में 6 विदानसबाओं निर्वाचित शेत्र थे। EVM भारत Electronics Limited बेंगलूर एवं Electronic Corporation of India Limited हैदरबाद द्वारा विनिर्मित 6 वोल्ड की एकलाइन साधारन बैटरी पर चलती है। EVM का ऐसे शेत्रों में भी इस्तमाल किया जा सकता है जहां पर बिजली कनेक्शन नहीं है। EVM में अधिक्तम 3840 मतदर्ज किये जा सकते हैं जैसा कि सामानने तोर पर होता है। एक मतदान्त के अंदर में निर्वाचित कुल संख्या 1500 से अधिक नहीं होगी है। फिर भी EVM की शमता पर्याप्त से अधिक है। EVM अधिक्तम 64 अभ्यारतियों के लिए काम करती है। एक बैलेटिंग यूरिट में 16 अभ्यारतियों के लिए प्रावधान है। यदि अभ्यारतों की कुल संख्या 16 से अधिक हो जाती है। तो पहली बैलेटिंग यूनिट के साथ एक दूसरी बैलेटिंग यूनिट जोड़ी जा सकती है इसी प्रकार यदि अभ्यारतियों की संख्या कुल 32 से अधिक हो जाती है तो एक तीसरी बैलेटिंग यूनिट जोड़ी जा सकती है और यदि अभ्यारतियों की कुल 48 से अधिक हो जाती है तो एक और बेलेटिंग यूलिट 64 अभ्याटियों के रिए काम करने हैं तो जोड़ी जा सकती है यदि किसी निर्वाचन शेत्र में निर्वाचन लड़ने वाले अभ्याटियों संक्या चोसरटं से अधिख हो जाए तो जाने एसे में निर्वाचन शेत्र में EVM नहीं किया भoman का जा सकता है क्योंकि प्रत्येग अलग अलग निर्वाचक के लिए एक मत्पत्र के बजाए प्रत्येग मत्दान के इंदर पर बैलेटिंग यूनिट पर केवल एक मत्पत्र लगाया जाना अपिक्षित है। इसके प्रणाम से रूप कागच, मुद्रण, परिवहन, भंडारण एवं वित्रण की लागत के रूप में भारी बचत होती है। दूसरे, मत्पड़णा बहुत तेजिस से होती है। पारम पर एक प्रणाली की अंतरकत और 37-40 गंटों की तुनग्ण में 2-3 गंटों के बीतर परणाम भोशित किया जा सकता है। तीसरे, इविय मत्दान प्रणाली की अंतरकत कोई अव्मानिय मत्मत नहीं होता है। इसकी महता तब हैता तरिक